हरियाणा के गोहाना में स्थित मातूराम की जलेबियाँ इस समय राजनीतिक चर्चा का केंद्र बन गई। कांग्रेस नेता राहुल गांधी द्वारा जलेबियों की तारीफ करने के बाद ये जलेबियाँ सोशल मीडिया पर तेजी से ट्रेंड करने लगी हैं। दरअसल दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने गोहाना रैली में राहुल को मातूराम की बड़ी जलेबियों का डिब्बा भेंट किया था, जिसके बाद राहुल ने इन जलेबियों को ज़िंदगी की सबसे अच्छी जलेबी बताया और इसके स्वाद की भी जमकर तारीफ की थी। अपने दर्शकों को बता दें, कांग्रेस की विजय संकल्प रैली के मंच से राहुल ने कहा था, मैंने गाड़ी में जलेबी चखी और अपनी बहन प्रियंका को मैसेज भेजा कि आज मैंने ज़िंदगी की सबसे अच्छी जलेबी खाई, मैं तुम्हारे लिए भी जलेबी का एक डिब्बा ला रहा हूँ। राहुल ने आगे कहा, मैंने दीपेंद्र जी और बजरंग पुनिया जी से कहा कि ये जलेबी हिंदुस्तान समेत पूरी दुनिया में जानी चाहिए। और जिस तरीके से देखने को मिला कि राहुल गांधी ने उस जलेबी की तारीफ़ की, उस जलेबी का ट्रेंड सोशल मीडिया पर देखने को मिल रहा और लोग दूर दूर से गोहाना की उस जलेबी को खाने आ रहे हैं। गोहाना की जलेबी को भारत ही नहीं बल्कि दुनिया भर में पहुंचना चाहिए, राहुल गांधी ने ऐसा कहा था। हालाँकि अपने दर्शकों को बता दें कि राहुल गांधी का ये बयान वायरल हो रहा है। इस पर बीजेपी नेताओं ने राहुल गांधी का मजाक भी उड़ाया था, लेकिन राहुल गांधी के इस बयान पर लोगों की प्रतिक्रिया सामने आई थी, जिसमें उन्होंने कहा कि राहुल गांधी जो हैं वो हरियाणा के लोगों को, हरियाणा के कारीगरों को आगे बढ़ाना चाहते हैं। दरअसल जिस तरीके से देखा जा रहा है कि हालात ये बता रहे हैं कि राहुल गांधी जहां जनता के मुद्दों को उठा रहे हैं, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी हिंदू मुसलमान धर्म जाति के नाम पर राजनीति करती नजर आ रही है। तो जिस तरीके के हालात हरियाणा में देखने को मिले हैं, वो ये जाहिर तौर पर बताते हैं कि क्या वाकई हरियाणा में जिस तरीके से जनता ने कांग्रेस पार्टी की तरफ अपना रुख रखा और बीजेपी के प्रति उनका रुख उतना नहीं रहा, ये बताता है कि जनता बीजेपी से खुश नहीं और ना ही नायब सिंह सैनी के कार्यकाल से खुश और ना ही सरकार ने जो काम किया उससे खुश दिखाई दी।